Hi guys, so analysis तो अभी आपने डिटेल एनालिसिस हमने अभी आपने हमारी देखी, जिसमें हमने पूरी डिटेल आपको लर्नर से भी बात कराई थी, लर्नर्स ने बात करके अपनी पूरी चीजें बताई थी। बट इस वीडियो में पांच मिनट के अंदर मैं पूरी एनालिसिस का जो एक सार है, जो आज आपका Paper हुआ है, उसका पांच मिनट के अंदर अंदर, ताकि समय जिन लोगों को भी बचाना हो वो फाइव मिनट एनालिसिस हमारी देख सकते हैं, जिसमें कि पूरी एनालिसिस सिर्फ पांच मिनट में कवर करी जाएगी। तो इसको शुरू करते हैं। देखिएगा यहां पर जो हमारे लर्नर वन है, सबसे पहले जिन लर्नर का कॉल आया था पूरी अपनी चीज बताने के लिए, तो यहां आप देख पा रहे हैं इनका जो मॉक में जो स्कोर आ रहा था, मॉक स्कोर से रिलेट कराएंगे हम, ताकि आपको भी पता चले कि आपका मॉक में कितना स्कोर आ रहा है तो आपके नंबर कितने आ सकते हैं, आपका मेंस का Paper कैसे जाएगा। तो ये जो अपना मॉक दे रहे थे, तो इनके मॉक में स्कोर आ रहे थे मेंस के 260 से लेकर के 280। ये जो मैडम है इनके 260 से 280 नंबर आ रहे थे इनके मॉक में, और इनका जो प्री का स्कोर है वो 140 था। नॉर्मलाइज स्कोर इनका प्री का 140 था। तो इन्होंने जो अटेम्प्ट किया, इन्होंने बताया कि भाई देखिए हमारी रीजनिंग जो थी वो बहुत ही आसान आ रही है, तीस बिल्कुल प्री लेवल की रीजनिंग आ रही है, इसमें कैलेंडर क्लॉक नहीं आया है, और पच्चीस क्वेश्चन तो बहुत ही आसान है। हाँ, जो पांच सिटिंग अरेंजमेंट के जो क्वेश्चन आ रहे हैं वहां थोड़ा सा मामला हल्का सा पेचीदा है, वरना वो भी आसानी है, बट पच्चीस क्वेश्चन कोई भी कर सकता है, बहुत आसान क्वेश्चन है तीस में से। फिर क्वांट्स में उन्होंने बताया कि अरिथमेटिक और एडवांस दो आ रही है। एडवांस तो बहुत ही बेसिक आ रही है, प्री लेवल आ रही है, प्री से भी आसान आ रही है, वो डायरेक्ट फॉर्मूला बेस आ रही है, जबकि अरिथमेटिक कैलकुलेटिव दी गई है यहां पर। और इसमें से इन्होंने बाईस से तेईस क्वेश्चन आराम से कोई भी अटेम्प्ट कर सकता है। उसके आगे अगर आप बढ़ते हैं तो आपको थोड़ी सी समस्या का सामना करना पड़ेगा, हल्का सा मॉडरेट लेवल है। अगर आपकी मैथ्स अच्छी है तो फिर आप उसके आगे जा सकते हैं पच्चीस तक की। इसके बाद इन्होंने बताया कि जनरल अवेयरनेस जो है वो पच्चीस क्वेश्चन जिसमें है, जिसमें से फोर्टीन टू फिफ्टीन क्वेश्चन डायरेक्टली आप हंड्रेड परसेंट इनको आते थे, और टोटल सत्रह से अठारह क्वेश्चन इन्होंने अटेम्प्ट करें, जिसमें से करंट अफेयर्स जो है नब्बे परसेंट करंट अफेयर्स सिर्फ आपका दो हज़ार बाईस का ही करंट अफेयर आ रहा है, और बड़ा बड़ा करंट अफेयर है, जैसे स्पोर्ट्स रिलेटेड करंट अफेयर्स हो गया, किसको अवार्ड मिला है, कौन सा अवार्ड मिला है, इस तरीके के खेल रत्न अवार्ड किसको मिला, ध्यानचंद अवार्ड किसको मिला, इस तरीके की बातें इन्होंने बताई हैं। इंग्लिश जो है पैंतालीस में से चौवालीस क्वेश्चन इन्होंने अटेम्प्ट करे हैं, जिसमें वो श्योर हैं कि चालीस हर हाल में सही होंगे। इंग्लिश काफी ज्यादा डुएबल है, और इंग्लिश में ध्यान रखिएगा आपका पैसेज आ रहा है, क्लोस्टर्स आ रहा है, और पैराजम्बल्स जो आ रहे हैं वो बड़े बड़े आ रहे हैं और डुएबल है, लेकिन है पैराजम्बल बड़े बड़े, एक एक लाइन के नहीं है, बट वो डुएबल है। तो ये आपने देखा कि एक लर्नर का पूरा ये एनालिसिस था आपके आज के मेंस के Paper का। कंप्यूटर्स जो है वो सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, आपको कोई डिफिकल्ट नहीं है, वायरसेस हो गया, ईमेल हो गया, और ये क्या बोलते हैं वायरसेस जितने होते हैं, ईमेल हो गया, मैलवेयर हो गया, इस तरीके की चीजें आपको पढ़नी है जो कि डुएबल है। बीस में से इन्होंने सोलह सवाल इन्होंने कंप्यूटर से करे थे। लर्नर टू के एनालिसिस के ऊपर मैं आता हूं। लर्नर टू ने अपने उसमें क्या क्या किया है, यहां पर हम देखते हैं। लर्नर टू के जरा देखिएगा, यहां पर इनके प्री में स्कोर एक सौ पचपन था और नॉर्मलाइज स्कोर दो सौ साठ नंबर इनके मेंस के मॉक टेस्ट में आते थे। इन्होंने भी रीजनिंग में बोला है कि भाई हमने तीस में से अट्ठाईस क्वेश्चन हमने करे हैं। क्वांट्स में इन्होंने बोला है कि लमसम बराबर बराबर वेटेज आया है इसमें।
और अगेन यहाँ पर उन्होंने बताया कि क्लॉक कैलेंडर नहीं आया था, पजल में सेटिंग अरेंजमेंट, तीन क्वेश्चन सेटिंग अरेंजमेंट के आए हैं यहाँ पर। और सेक्शन टू जो है, जो इंग्लिश है, इंग्लिश काफी आसान है। जनरल अवेयरनेस में आपका करंट अफेयर्स, इन्होंने भी बोला कि एक आध सवाल 2021 से था और जो मेजर सीए है, मेजर करंट अफेयर्स है, वो 2022 का ही आ रहा है। और प्रोबेबिलिटी के ऊपर सवाल जो है वो बहुत आसान सवाल पूछा गया है, परमुटेशन कॉम्बिनेशन नहीं है। क्वांट्स की बात करें तो इसमें जो स्टैटिस्टिक्स की बात करी गई थी, मीन मीडियन मोड, तो उसमें से मोड के ऊपर एक डिस्ट्रीब्यूटिव फ्रीक्वेंसी के ऊपर सवाल है। और ओवरऑल Paper जो है वो डुएबल है, मतलब ओवरऑल Paper प्री लेवल का है, कोई भी इसमें बहुत ज्यादा इसमें कोई ऐसी चीज नहीं कि मेंस लेवल बहुत डिफिकल्ट Paper, ये डुएबल Paper है। तो ये दो लोगों का आपने एनालिसिस देखा। और हमारी बात जब हम लाइव कॉल पे थे तो चार लोगों से हुई थी, चार से, और जो हमारी टीम थी उन्होंने लगभग दस लर्नर से करके ये पूरा डेटा वेरीफाइड डेटा है। तो ये पांच मिनट की एनालिसिस थी जिसमें कि आपको सारी चीजें, इसमें क्या किसमें क्या चीजें आई हैं, कौन कौन सा कैसा लेवल आ रहा है, किस तरीके की चीजें यहाँ पर पूछी जा रही हैं आपसे, किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं, क्या कोई नया सरप्राइज है यहाँ पर, क्या कोई पैटर्न चेंज है यहाँ पर, तो ऐसा कुछ भी आपको देखने को नहीं मिल रहा है। एक चीज और मैं भूल गया, कंप्यूटर्स, कंप्यूटर्स में रैम पढ़ के जाइएगा, रैम हो गया और आपका मालवेयर और ये सब मालवेयर हो गए, फिशिंग हो गई, साइबर अटैक्स हो गए, फायरवॉल हो गए, ये आपको पढ़ के जाना होगा। इसी के साथ में आपको रैम हो गया है, साइबर वॉल वगैरह हो गई, और एक छोटी सी चीज़ मैंने अभी जो इसके पहले बताई थी, ईमेल हो गया, ईमेल वगैरह चीज़ें हो गई, ये पढ़ के जाना है आपको। और एम एस एक्सेल और एम एस वर्ड से भी सवाल देखने को मिले हैं यहाँ पर। तो ये चीजें आ गई। और इस इन सब के बारे में आप चाह रहे हैं कि यार एग्जैक्टली कैसे क्वेश्चन आए थे, पूरे डिटेल में आप पूरा मॉक सॉल्व करना चाहते हैं आज ही के आधार पर, जैसा आज Paper आया है उसके पूरे आधार के ऊपर आप एक मॉक सॉल्व करना चाहते हैं, तो वो आज रात में ठीक सात बजे, जिसमें पूरे क्वांट्स के क्वेश्चन, ठीक सात बजे पूरे क्वांट्स के क्वेश्चन, पूरे जीएस के क्वेश्चन, पूरे कंप्यूटर्स के क्वेश्चन, पूरे इंग्लिश के क्वेश्चन, पूरे रीजनिंग के क्वेश्चन, जो जो चीजें आई थी आपको हूबहू वही चीजें यहां पर कराई जाएंगी। Meanwhile what we will do is will verify from the learners, हम एक एक लर्नर से वेरीफाई करके कि हाँ एग्जैक्टली कौन सी चीजें आई थी, उनको वेरीफाई करके शाम सात बजे से उस मॉक को हम शुरुआत करेंगे। ये मॉक आपको बहुत बढ़िया होगा, ये मॉक आपके लिए, क्योंकि ये आपको पूरी दिशा दिखा देगा आगे तक के लिए आपको कैसे पढ़ना है। साथ में हम आपको सप्लीमेंट्री मटेरियल भी देंगे, जिससे कि आपको आपके एग्जाम में उस सप्लीमेंट्री मटेरियल से चीजें फंस जाएंगी आपके में। तो ये जो सेशन है ना शाम शाम सात बजे का, यहीं पर होगा इसी यूट्यूब चैनल पर, इसको आप नहीं मिस करिएगा। Alright, so this was your five minute analysis to save your time, और ताकि आप आगे इस समय, क्योंकि आपका समय इस समय बहुत जरूरी है। ऑल द बेस्ट, खूब बढ़िया से पढ़ते रहिए। All the best.